नमस्कार, मैं हूं सुप्रिया शुक्ला और मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं हरतालिका तीज व्रत की कथा के बारे में। तो चलिए इस कथा को शुरू करते हैं। तो यह कथा इस प्रकार है। एक बार भगवान शिव Shankar ने माता पार्वती को इस व्रत के महात्म्य की कथा सुनाई थी, उन्हें उनके पूर्व जन्म का स्मरण करवाने के लिए। भगवान Shankar पार्वती जी से कहते हैं, हे गौरी, पर्वतराज हिमालय पर गंगा के तट पर तुमने अपनी बाल्यावस्था में अधोमुखी होकर घोर तप किया था। इस पूरी अवधि में तुमने अन्न का सेवन नहीं किया था, केवल हवा का ही सेवन किया था। इतनी पूरी अवधि तुमने सूखे पत्ते चबाकर काटी थी। मांग की शीतलता में तुमने निरंतर जल में प्रवेश करके तप किया था। भगवान Shankar कहते हैं कि पार्वती, वैशाख की जला देने वाली गर्मी में तुमने पंचाग्नि से शरीर को तपाया था। श्रावण की मूसलाधार वर्षा में खुले आसमान के नीचे बिना अन्न जल ग्रहण किए व्यतीत किए थे। तुम्हारी इस कठिन तपस्या को देखकर तुम्हारे पिता बहुत दुखी और नाराज होते थे। तब एक दिन तुम्हारी तपस्या और पिता की नाराजगी को देखकर नारद जी तुम्हारे घर पधारे। तुम्हारे पिता ने उनसे यहाँ आने का कारण पूछा तो नारद जी ने कहा, हे गिरिराज, मैं भगवान विष्णु के भेजने पर यहाँ आया हूँ। आपकी कन्या की घोर तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान विष्णु उनसे विवाह करना चाहते हैं और इस बारे में मैं आपकी राय जानना चाहता हूँ। नारद जी की बात सुनकर पर्वतराज अति प्रसन्न हुए और बोले, श्रीमान, यदि स्वयं विष्णु मेरी कन्या का वरण करना चाहते हैं तो मुझे क्या आपत्ति हो सकती है? वो तो साक्षात ब्रह्मा है। यह तो हर पिता की इच्छा होती है कि उसकी पुत्री सुख संपदा से युक्त पति के घर की लक्ष्मी बने। इसके बाद नारद जी तुम्हारे पिता की स्वीकृत पाकर विष्णु भगवान के पास गए और उन्होंने उन्हें विवाह तय होने का समाचार सुनाया। परंतु जब तुम्हें इस विवाह के बारे में पता चला तो तुम्हारे दुख का ठिकाना ना रहा। तुम्हें इस प्रकार से दुखी देखकर तुम्हारी एक सहेली ने तुम्हारे दुख का कारण पूछा और फिर तुमने उसे बताया, मैंने सच्चे मन से भगवान Shiv का वरण किया है, किंतु मेरे पिता ने मेरा विवाह विष्णु जी के साथ तय कर दिया है। मैं बहुत धर्म संकट में हूँ। अब मेरे पास प्राण त्याग देने के अलावा और कोई उपाय नहीं बचा। तुम्हारी सखी बहुत समझदार थी। उसने कहा, प्राण छोड़ने का यहाँ कारण ही क्या है? संकट के समय धैर्य से काम लेना चाहिए। नारी के जीवन की सार्थकता इसी में है कि जिसे मन से पति के रूप में एक बार वरण कर लिया, जीवन पर्यंत उसी से निर्वाह करे। सच्ची आस्था और एक निष्ठा के समक्ष तो भगवान भी असहाय हैं। तुम्हारी सखी कहती है, मैं तुम्हें ऐसे घने वन में ले चलती हूँ जो साधना स्थल भी होगा और जहाँ तुम्हारे पिता तुम्हें खोज भी नहीं पाएंगे।
उसने कहा कि मुझे पूर्ण विश्वास है कि ईश्वर अवश्य ही तुम्हारी सहायता करेंगे। तुमने ऐसा ही किया। तुम्हारे पिता तुम्हें घर में ना पाकर बहुत चिंतित और दुखी हुए। वो सोचने लगे कि मैंने तो भगवान विष्णु से अपने पुत्री का विवाह तय कर दिया है। यदि भगवान विष्णु बारात लेकर आ गए और तुम घर पर ना मिली तो बहुत अपमान होगा। ऐसा विचार कर पर्वतराज ने चारों ओर तुम्हारी खोज शुरू करवा दी। भगवान शिव Shankar पार्वती जी से कहते हैं, हे पार्वती, इधर तुम्हारी खोज होती रही और उधर तुम अपनी सहेली के साथ नदी के तट पर एक गुफा में मेरी आराधना में लीन रहने लगी। भाद्रपद तृतीया शुक्ल को हस्त नक्षत्र था। उस दिन तुमने रेत के शिवलिंग का निर्माण किया। रात भर मेरी स्तुति में गीत गाकर जागरण किया। तुम्हारी इस कठोर तपस्या के प्रभाव से मेरा आसन हिल उठा और मैं शीघ्र ही तुम्हारे पास पहुंचा और तुमसे वर मांगने को कहा। भगवान Shankar कहते हैं, हे पार्वती, तब मुझे अपने समक्ष पाकर तुमने कहा, मैं आपको सच्चे मन से पति के रूप में वरण कर चुकी हूँ। यदि आप सचमुच मेरी तपस्या से प्रसन्न होकर यहाँ पधारे हैं तो मुझे अपनी अर्धांगिनी के रूप में स्वीकार कर लीजिए। शिव Shankar कहते हैं, तब तथास्तु कहकर मैं कैलाश पर्वत वापस लौट गया। प्रातः होते ही तुमने पूजा की समस्त सामग्री नदी में प्रवाहित करके अपने सखी सहित व्रत का पारण किया। उसी समय गिरिराज अपने बंधु बांधवों के साथ तुम्हें खोजते हुए वहां पहुंचे। तुम्हारी दशा देखकर वो बहुत दुखी हुए और तुमसे तुम्हारी इस कठोर तपस्या का कारण पूछा। हे पार्वती, तब तुमने कहा, पिताजी, मैंने अपने जीवन का अधिकांश वक्त कठोर तपस्या में बिताया है। मेरी इस तपस्या का केवल एक उद्देश्य है, महादेव जी को अपने पति के रूप में प्राप्त करना। आज मैं अपनी तपस्या की कसौटी पर खरी उतर चुकी हूँ। क्योंकि आप मेरा विवाह विष्णु जी से करने का निश्चय कर चुके थे, इसलिए मैं अपने आराध्य की तलाश में घर से चली गई। अब मैं आपके साथ इसी शर्त पर वापस चलूंगी कि आप मेरा विवाह महादेव जी के साथ करेंगे। तुम्हारे पिता ने तुम्हारी इच्छा स्वीकार कर ली और तुम्हें घर वापस ले आए। कुछ समय बाद उन्होंने पूरे विधि विधान के साथ हम दोनों का विवाह किया। भगवान Shiv ने आगे कहा, हे पार्वती, भाद्रपद की शुक्ल तृतीया को तुमने मेरी आराधना करके जो व्रत किया था, उसी के परिणाम स्वरूप हम दोनों का विवाह संभव हो सका। इस व्रत का महत्व यह है कि मैं इस दिन इस व्रत को पूर्ण निष्ठा से करने वाली प्रत्येक स्त्री को मन वांछित फल देता हूँ। इस व्रत को हरतालिका इसलिए कहा जाता है क्योंकि पार्वती जी को उनकी सखी उनके पिता और प्रदेश से हरकर जंगल में ले गई थी। हरतालिका शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, हरत और आलिका। जहाँ हरत का मतलब होता है हरण करना और आलिका का मतलब होता है सखी।
भगवान Shiv ने पार्वती जी से कहा, इस व्रत को जो भी स्त्री श्रद्धापूर्ण भाव से करेगी उसे तुम्हारी तरह अचल सुहाग प्राप्त होगा। तो इस तरह से यह कथा समाप्त होती है। अगर कथा आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आप सभी को हरतालिका तीज की बहुत बहुत शुभकामनाएं। Thanks for watching.